दादी की कहानी और नानी की कहानी बच्चों को बढ़ा पे तक भी याद रहती हैं यानि कोई बच्चा अगर जवान हुआ बढ़ा हुआ और बुड़ा हो गया तब भी उसे याद रहती हैं और वो अपनी दादी और नानी की जो कहानिया है या जो दादा की या नाना की कहानिया है उनको अपने बच्चों को सुनाते हैं थोड़ा सा इधर उधर करकर मगर कहानी वो पूरी तरह से exact सुनाते हैं, बिल्कुर ठीक सुनाते हैं उसका एक कारण बड़ा इसपष्ट है जो कहानिया हैं, उन कहानियों में कोई गणितिया mathematics नहीं है जो याद करना पड़ेगा, कोई formula नहीं है कोई उसमें नाम भी नहीं है, कोई उसमें ऐसी तारीक नहीं है कोई उसमें जगे नहीं है, तो उसमें सिर्फ दो-तीन character है खासत और से जंगल के दो-चार पक्षी हैं, उनके नाम है उनको आप बदल भी सकते हैं, मगर सार वही है जो बच्चों को सिखाना है दरसल ये सारी कहानी जितनी भी है, ये जो उत्पत्ती की गई है उत्पत्ती को जात बोलते हैं, जाती बोलते हैं और बाद में जातक भी कहने लगे यानि जातक माने जो उत्पत्ती की गई हैं, उत्पत हुई है बुद्ध के बाद में लगबग तीन हजार की करीव ऐसी कहानिया जो पांच तत्वों पे आधर है जिनको पंच तंच की कहानी बोलते हैं एसी पूरी दुनिया में चली लोगों ने अपने अपने नाम और अपनी भासा से इन कहानियों को खूब चटक मठक के साथ में बदल बदल कर खूब सुनाया और खूब इनको बच्चों को मनुझन किया और खूब बच्चों को जो moral education है सदाचार की और जो अच्छा बनने की जो धंब में चलने की जो उनको बात है वो अच्छी तरह से सिखाई ये कहानिया आज भी बहुत चलती है इस्टोरी टेल में सारी कहानिया इंगलिस में या हिंदी में लोग इसको बड़े चटकाई ले लेकर सुनते और सुनाते हैं तरसल ये कहानिया पहले घरगर में जो भालक थे वो सुनाते थे आज भी वो कहानिया सुनाई जाती है कहानी सुनाने का थोड़ा सा नियम काईदा बदल गया है कहानिया थोड़ी बदल गई उनका सार बदल गया है मगर तरीका वही है जो बुद्ध लोगों ने जो भिकों ने और जो भिकों ने और जो पासकों अपने बच्चों को धंब सिखाने के लिए ये बनाई थी, ये पैदा की थी, उत्पत्तिकी थी जिनका नाम जातक रखा, जातक माने उत्पत्तिकी गई तो ऐसी जातक कथा हैं मैं आजकल आपको बता रहा हूँ, आप इसमें कुछ भी तेडा मेडा करके जोड के कहानी को अपने बच्चों को सुना सकते हैं, क्योंकि इसमें याद करने वाली कोई खास बात होती नहीं, आप इसका वीडियो भी बड़े आसानी से बना सकते हैं, क् ये कोई गुड़ा भाग वाली नहीं है दरसल ये हिस्ट्री नहीं है ये सच्ची कथाओं पे आधारित नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि इसमें एक जंगल है जंगल में जानवर है ये जो आरंब होती है, श्टार्ट होती है तो कैसे होती है एक राजा है, एक जंगल है, एक नदी है, एक नाला है, एक जानवर है, एक हाती है, एक पेड़ है, एक पत्ती है, एक बेल है, एक लता है, एक पहाड है, एक समुद्र है, एक दरिया है मतलब इस तरह से आरम होती है एक सिकर के इसमें कहीं नहीं आता, कहानी है उसा कुछ नहीं है ताकि बच्चों को क्योंकि बच्चे जानवर से बहुत जादा आकर्षित रहते हैं और जब वो ऐसा सुनते हैं कि जानवर ऐसा बोला तो वो कहानी कथा एक वार में ही उनके मन और मस्तिक्स में फिट हो जाती है जिसको वो जीवन भर नहीं बूलते हैं और उसमें जो एजूकेसन होती है उसको जीवन भर पालन करते हैं वनना उनको ऐसा लगता है कि जानवर कहीं ऐसा ना कर दे या वैसा ना कर दे इसलिए जाता कथाओं का असर इतना जादा है कि जिसने एक वार एक वार कोई जाता कथा सुन ली वो गता भूल जाएगा उसके सार को नहीं बूलता कि क्या कहाता क्या नहीं इसले धम को सिखाने के लिए घर गर जाके जाता कथाएं सुनाई जाते थी और बताई जाते थी ये काम आप भी कर सकते हैं जैसे अक्टूर के 10 जो दिन होते हैं जैसे पहले के 10 दिन होते हैं उसमें आप जाता कथाओं की स्टोरी घर गर जाकर सुना सकते हैं बता सकते हैं और आपको बतानी चाहिए, सुनानी चाहिए, बेसक आप चाहे भिकू हैं, चाहे उपासक हैं, चाहे इस्टुडेंट हैं, चाहे टीचर हैं, चाहे मदर हैं, कोई भी हैं, मगर आपको जाता कता हैं सुनकर सुनानी चाहिए, जिससे के आपके बच्चे और आसपास के बच्च भी बना सकते हैं यानि कि आदोनिक जातक कथा उत्पत्ती कर सकते हैं आज के समय में इसलिए जातक कथाओं को खूब ध्यान से सुनिए और अपने बच्चों को सुनाइए और बुद्ध की जातक कथाओं का खूब जादा प्रचार प्रसार कीजिए ये भारत की पूझी है भ आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें टीम 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा कॉपी रैट फिरी थी और हमेशा कॉपी रैट फिरी रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक बेज़कर या इसमेंसे कोई भासा बदलकर या इसको print कर कर या इसको load करकर या डाउन्लोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को देखा कर या किसी को gift करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब डाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे, ये दोनों इंटरचिन है, यही धम की प्राकरतिक नियम है, धन्यवाद संगं सरनं गच्छामी, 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 दूतियं पी धम्मं मर्सर्ण गच्छाम। दूतियं पी धम्मं सर्ण गच्छाम। दूतियं पी संगं सर्ण गच्छाम। दूतियं पी संगं सर्ण गच्छाम। ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पीद सेंगों सर्मं गच्छाम।